नमस्कार, जय जगन्नाथ। तो मेरे हाथ में है महापुरुष जसवंत दास जी का एक बहुत ही प्रसिद्ध मालिका ग्रंथ, जिसका नाम है कोयली मालिका। सीधा सीधा आप देखिए कैमरा फ्रेम पर, यह है पंचसखाओं में से अन्यतम महापुरुष यशवंत दास जी की कोयली मालिका। तो आज से 500 साल पहले संत जसवंत दास जी ने जब कोयली मालिका लिख रहे थे, वो वन में कोयल को रेफर करते हुए उस ग्रंथ को उसने उन्होंने लिखे थे। और इस ग्रंथ को सीधा मैं आ जाता हूँ लास्ट पेज, 16 नंबर पेज। 16 नंबर पेज में सीधा सीधा देखिए मिलता है प्रमाण, क्या लिखा है नज़र डालते हैं। पहले मैं ओडिया में बोलूँगा, फिर उसके बाद इसका हिंदी में जो ट्रांसलेशन है वो आपको समझाऊंगा। इसमें लिखा है, लो कोयली तेरह जिला मध्य अटेसार कटक कटिरे लीला होइब अपार। लो कोयली तेरहरू जे तेईस होइब, तीन रे तीन रहिले विपत्ति पड़िब लो कोयली। इसका मतलब यह है 13 से 33, इसका मतलब सीधा सीधा यहाँ पे हमें इंडिकेशन मिलता है। उड़ीसा में अभी जो जिला की संख्या है, उड़ीसा प्रदेश की हम बात करें, उड़ीसा प्रदेश में अभी जो जिला की संख्या है वो टोटल में कुल मिला के है 30। और इससे पहले, उससे पहले ये जिला की संख्या था 13। लगभग उन्नीस सौ तिरानबे की बात है, 1993 की बात है। उस समय कुल मिला के उड़ीसा उड़ीसा प्रदेश में जिला की संख्या था 13। इसके बाद जो जिला एक्सटेंड हुआ उसके बाद इसका संख्या पहुंच गया 30। तो यहाँ पे ये जो ग्रंथ यहाँ पे प्रमाण देता है कोयली मालिका, जब ये 30 जिला, जब ये 30 जिला और ये 33 में होंगे कन्वर्ट, 33 जिला में कन्वर्ट हो जाएंगे, तब समग्र विश्व में प्रलय आएगा। ये यहाँ पर महापुरुष लिख रहे हैं। तो कहने का मतलब यह है, अभी हाल ही में जो खबर हमें प्राप्त हुई है, एक जिला है उसका नाम है पदमपुर। नया जिला जो है उसका नाम होगा पदमपुर। इसमें लिखा है, बहुत सारे मीडिया जो फ्रंट मीडिया हैं उन्होंने इस न्यूज़ को भी कवर किए हैं। बहुत ही जल्द मान्यता पाएगा जिला के हिसाब में, उसका नाम होगा पदमपुर। और इसका जो जिलापाल के कार्यालय, जो कलेक्ट्रेट, उसका जो प्रतिष्ठा वो प्रक्रिया आरंभ हो चुका है। पदमपुर को जिला मान्यता देने के लिए मुख्यमंत्री श्री नवीन पटनायक जी ने प्रतिश्रुति दिए थे और इसका प्रक्रिया आरंभ हो चुका है।
तो ये जो बाई बाईपोल इलेक्शन हुआ था 2022 में, उस समय मुख्यमंत्री प्रतिश्रुति दिए थे कि पदमपुर भी एक ज़िला होगा। तो अगर हम थर्टी फर्स्ट जो ज़िला है अगर उसका हम नाम बोलेंगे वो हो गया पदमपुर, और थर्टी टू जो बत्तीसवीं जो ज़िला है वो है हमारे पश्चिम जो उड़ीसा है उसमें है कौशल। वहाँ पे भी भारी ज़ोर शोर से वहाँ पे आंदोलन चल रहा है कि वह ये कौशल जिला का भी एक ज़िला का मान्यता मिले, तो वो लगभग हो जाएगा बत्तीस। और देखने वाला बात यह है कि थर्टी थ्री तैंतीसवां जिला कौन सा सामने आ रहा है और ये प्रक्रिया भी बहुत जल्द आरंभ हो जाएगा। तो महापुरुष यहाँ पे लिख रहे हैं कि ये जो तेरह जिला जब तैंतीस तक पहुँच जाएगा उस समय समग्र विश्व में प्रलय का लीला जो है समग्र विश्व दे, देखेगा। ये यहाँ पे सीधा सीधा प्रमाण मिल रहा है। महापुरुष यशवंत दास जी के जो कोयली मालिका है वहाँ पे, तो यहाँ पे वो लिख रहे हैं, मैं दोबारा उसको दोहराता हूँ। लो कोयली तेरह जे तैतीसी होइब, तीन रे तीनी रहिले विपत्ति पड़िब लो कोयली, ये यहाँ पे लिखा है। तो इसका मतलब है जो तेरह जिला से ये जब जिला हो जाएगा तैंतीस, उस समय समग्र विश्व में जो है प्रलय आएगा, समग्र विश्व के ऊपर जो है विपत्ति पड़ेगा। ये यहाँ पे सीधा सीधा यशवंत दास जी की मालिका प्रमाण देता है। खाली यशवंत दास ही नहीं, संत Achyutânanda Das जी भी इसी को दोहरा रहे हैं, वो भी वही बोल रहे हैं कि जब तेरह जिला से तैंतीस हो जाएगा उस समय समग्र विश्व में तांडव लीला जो है वो देखने को मिलेगा। ये भी संत Achyutânanda Das जी कह रहे हैं। तो अभी इसका मेरे हिसाब से उसका प्रक्रिया जो है आरंभ हो चुका है। और एक बात संत Achyutânanda Das जी ने भी लिखे हैं, उड़ीसा के जो छः ज़िले हैं और उसको हम बोलते हैं कोस्टल डिस्ट्रिक्ट्स, वो बोल रहे हैं कि वो कोस्टल डिस्ट्रिक्ट जो है हमेशा के लिए जल प्रलय का शिकार होगा। मतलब अगर कोस्टल डिस्ट्रिक्ट की मैं बात करूं, तीस में से सात ज़िले हैं जो कोस्टल लाइन पर हैं। पहले आ जाता है बालेश्वर, भद्रक, फिर उसके बाद आता है जाजपुर, केंद्रापड़ा, जगतसिंहपुर, पुरी और उसके बाद आता है गंजाम। तो ये कुल मिला के सात ज़िले हैं। लेकिन महापुरुषों की जो मालिका ग्रंथ है वो प्रमाण देता है छः छः जिला जो है हमेशा के लिए जो है जलमग्न हो जाएगा, जल प्रलय का शिकार होगा, एक भी जगह नहीं बचेगा। लगभग समंदर जो है साठ किलोमीटर आगे तक आ जाएगा। ये सीधा सीधा महापुरुषों ने प्रमाण दिए हैं उड़ीसा के बारे में। और हालांकि अगर हम नासा के रिपोर्ट की हम अगर हम बात करें तो नासा का रिपोर्ट जो 2022 में उन्होंने लॉन्च किए थे, उनका ये मानना है कि विश्व में छोटे और बड़े जो शहर हैं 130 शहर जो है हमेशा के लिए समंदर में विलुप्त हो जाएगा। और भारत में उसमें उसी 130 में से भारत में 13 जो छोटे और बड़े शहर हैं वो भी हमेशा के लिए समंदर के किनारे में आ जाएगा, समंदर की लपेटे में आ जाएगा। उसमें मुंबई भी है, उसमें विशाखापट्टनम भी है और उड़ीसा के पुरी और पारादीप भी है। तो ऐसे करके छोटे और बड़े 13 शहर जो है बिल्कुल समंदर की चपेट में आ जाएगा और हमेशा के लिए वो जगह जो है खाली हो जाएगा, मतलब जल प्रलय का शिकार होगा। तो महापुरुषों ने ऐसे बहुत सारी बातों के बारे में, ऐसे बहुत सारे तथ्य जो है वो दिए हैं। आज हम आपको प्रामाणिकता के साथ ये हम बोल रहे हैं कि महापुरुष श्री जसवंत दास जी का ये जो कोयली मालिका है इसमें प्रमाण मिल रहा है। जसवंत दास की कोयली मालिका जो है हाला हाला से ये है कि छोटा सा बिल्कुल पतला सा ये ग्रंथ है, लेकिन इसमें बहुत सारे बहुत सारी जो बातें हैं वो बिल्कुल भविष्य के ऊपर वो उन्होंने लिखे हैं। जब आगे चल के हम आने वाले जो एपिसोड्स हैं, हम आने वाले जो वीडियोज हैं उसके बारे में भी क्या-क्या लिखा है, क्या-क्या और प्रमाण देता है जसवंत दास जी की कोयली मालिका, इसके बारे में भी आपको हम बताएंगे। तो दीजिए इजाज़त, मिलते हैं अगले वीडियो में। जय जगन्नाथ, जय पंचसखा।